अयोध्या में राम मंदर के उद्गाटन से पहले कॉंग्रिस के दिगज नेता और करनाटक के मुख्यमंत्री सिधार मैया ने बड़ा बयान दिया है सिधार मैया ने ऐसा बयान दिया है जिसके बाद कॉंग्रिस के अंदर घमासान और तेज हो सकता है दरसल करनाटक सीएम ने कहा कि मैं राम मंदर दर्शन करने के लिए जरूरी जाऊंगा और दर्शन करने के बाद अपनी फोटो भी शेर कर करूंगा हाला कि सिध्धार मया ने कहा कि वो 22 जनवरी के बाद अयोध्या में राम मंदिर के दर्शन करने जाएंगे, सिध्धार मया ने कहा कि उन्हें प्रान प्रतिष्ठा का न्योता नहीं मिला है. बता दें कि इससे पहले कॉंग्रेस द्वारा राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा कारेक्रम का निमंतरन ठुकराने पर पार्टी के कई बड़े नेता नाराजगी जता चुके हैं, जिन में कॉंग्रेस विधायक अर्जुन मोडवाडिया, आचार्य प्रमोध कृष्णम समेत नेताओं का नाम शुमार है, मोडवाडिया ने कॉंग्रेस को ऐसे राजनीतिक निर्णय लेने से दूर रहने की नसीहत दी थी, वहीं प्रियमका गांधी के करीबी प्रमोध कृष्णम ने प्रान प्रतिष्ठा का नियोता ठुकराने का फैसला दुर्भाग्यपूर्ण ब और हम अपने गाओं में राम मंदिरों के दर्शन करते हैं, उन्होंने राम मंदिर बनाया है और हमें इससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वे इस पर राजनीति कर रही हैं और हम राजनीति का विरोध कर रही हैं बता दे कि अयोध्या में आगामी 22 जन्वरी को भव्य राम मंदिर का उध्गातन होने जा रही हैं, रामनगरी पूरी तरह से दुलहन की तरह सजाया जा चुका है, वही प्रान प्रतिष्ठा की तारीक करीब आने के साथ देश में सियासी घमासान भी तेज हो गया है, ज्यात हो कि कॉंग्रेस ने इस भव्य समारों को भाजपा और RSS का इवेंट बताते हुए कारेक्रम से किनारा कर लिया, कॉंग्रेस अध्यक्ष मल्लिकारजुन खरगे, सोनिया दांधी रामनगरी अयोध्या जाने से इनकार दिया, कॉंग्रेस द्वारा राम मंदिर प्रा आधा कारेक्रम का न्योता अस्विकार करने के बाद पार्टी के अंदर ही घमासान मचाता है।